नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं आपके साथ DrKarishmaKaushikk और आप सभी दर्शकों का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को अगर आप देख रहे हैं तो बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक कमेंट शेयर फॉलो करें और कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। और साथ ही साथ आज हम बात करेंगे बेहद ही खास विषय पे, हम बात करेंगे योगिनी ekadashi की। योगिनी ekadashi इस वर्ष 2 जुलाई 2024 को मनाई जाएगी और महीने की शुरुआत होते ही यानी कि जुलाई की शुरुआत होते ही दूसरे दिन योगिनी ekadashi का पर्व पड़ जाएगा। अब वैसे तो ऐसा कहा जाता है कि वर्ष में 24 ekadashi होती है, परंतु जब अधिक मास पड़ जाता है तो ये 24 ekadashi से 26 ekadashi बन जाती है, मगर वहीं पे ये जो समय रहेगा ये काफी हद तक खास रहेगा। योगिनी ekadashi जो पड़ती है ये आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की ekadashi पर पड़ जाती है और वहीं पर ये ekadashi का बहुत अधिक महत्व रहता है। कहने को तो ये है कि 24 एकादशियों का बहुत ही खास महत्व रहता है। जब भी आप ekadashi पर हरि नारायण जी की पूजा आराधना करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके जीवन का हर एक कष्ट जो है वो समाप्त होता है, पापों से छुटकारा प्राप्त होता है और वहीं पर लक्ष्मी से संबंधित कोई भी परेशानी उत्पन्न नहीं होती है। ठीक उसी तरह से आपके पापों से छुटकारा प्राप्त करने के लिए या किसी भी जाने अनजाने में आपसे कोई गलती हो गई है उसका प्रायश्चित करने के लिए आपके लिए ये बेहतर रहेगा कि आप योगिनी ekadashi पर हरि नारायण जी की पूजा आराधना जरूर करें। पूजा आराधना कैसे करेंगे? सुबह उठकर, जल्दी उठकर स्नान करना है, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करने हैं, कोशिश करें पीले या सफेद रंग के वस्त्र धारण करें। वहीं पर आप जो है हरि नारायण जी की पूजा आराधना करें, उनका जो प्रतिमा है उसको स्थापित करें चौकी के ऊपर। चौकी पे आप लाल या फिर पीले रंग का वस्त्र बिछाएंगे। पीले रंग का वस्त्र ज्यादा, अ, अ, सही रहेगा। और इसके अलावा जो है माता लक्ष्मी जी की प्रतिमा रखना ना भूलें, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि नारायण जी के हृदय से, अ, माता लक्ष्मी का जो आगमन हुआ है वो माता लक्ष्मी का नारायण जी के हृदय से आगमन हुआ है। तो इसीलिए लक्ष्मी नारायण जी की पूजा आराधना जरूर करें। अ, खीर जो है इस दिन साबूदाने की जरूर बनाएं, चावल नहीं बनाए जाते हैं इस दिन, तो साबूदाने की खीर जरूर बनाएं। इसके अलावा जो है आप सेवैयां बना सकते हैं। वहीं पर इस दिन आप जो है हरि नारायण जी को बेसन से बने हुए मिष्ठान जरूर अर्पित करें। वहीं पर आप लोग, अ, पीले पुष्प जरूर अर्पित करें, गेंदे के पुष्प अर्पित कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य प्रकार के पीले पुष्प अर्पित कर सकते हैं, पीला मिष्ठान अर्पित कर सकते हैं। बेसन से बनाया हुआ हलवा इस दिन भगवान हरि नारायण जी को, माता लक्ष्मी जी को जरूर भोग में लगाएं। पंचामृत से स्नान करना ना भूलें, इसलिए नारायण जी को पंचामृत से स्नान भी जरूर कराएं और पंचामृत का ही तुलसी, अ, दल डाल करके आप भोग भी लगाएं। इस दिन जो है अगर आप, अ, भगवान नारायण जी की पूजा आराधना करते हैं, उनके मंत्रों का उच्चारण करते हैं तो बेहद ही खास रहेगा। साथ ही साथ इस दिन अगर आप विष्णु पुराण का पाठ करते हैं तो वो भी आपके लिए बेहद खास रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ, अ, विषय आपको अच्छा लगा होगा। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। Like comment share follow subscribe करना ना भूलें हमारे चैनल को। नमस्कार, जय श्री राधे।